उत्तर प्रदेश में योगी सरकार किसानों के हितैषी होने का दावा करती है, लेकिन जमीनी हकीकत क्या है वो अन्नदाताओं के आरोप बयां करते हैं। लखीमपुर में किसान अपनी फसलों को बचाने के लिए इस कदर मजबूर हो गए कि उन्हें भालू बनना पड़ा। इस बेबसी में उन्होंने प्रशासन पर जमकर आरोप लगाए हैं।
तस्वीरों में नजर आ रहे भालू खेतों को बंदर से बचा रहे हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं ये भालू नहीं बल्कि इंसान है। जहां बंदरों के आतंक से अन्नदाता इस कदर परेशान हैं कि उन्हें अपनी फसलों को बचाने के लिए जानवर बनने पर मजबूर होना पड़ा। ये तस्वीरें उत्तर प्रदेश के Lakhimpur खीरी जिले की हैं, जहां किसान भालू बनकर अपने खेत की रखवाली कर रहे हैं। दरअसल Lakhimpur खीरी के जहान नगर गांव में किसान बंदरों को गन्ने की फसल को नुकसान पहुंचाने से रोकने के लिए भालू की पोशाक का उपयोग करते हैं। किसानों ने फसल को बंदरों से बचाने के लिए पैसे इकट्ठा किए और बंदर की पोशाक खरीदी है। किसान ये पोशाक पहनकर खेत में बैठते हैं ताकि बंदर फसल को नुकसान ना पहुंचा सके। एक किसान ने बताया कि क्षेत्र में 40 से 45 बंदर घूम रहे हैं और फसलों को नुकसान पहुंचा रहे हैं। हमने अधिकारियों से गुहार लगाई लेकिन कोई ध्यान नहीं दिया गया, इसलिए हमने पैसे का योगदान दिया और अपनी फसलों की सुरक्षा के लिए चार हजार रुपए में ये पोशाक खरीदी। किसानों के आरोप के बाद अधिकारियों की भी सफाई सामने आई है। प्रभागीय वन अधिकारी ने कहा कि मैं किसानों को आश्वासन देता हूं, बंदरों को फसलों के नुकसान पहुंचाने से रोकने के लिए सभी उपाय करेंगे। अब प्रशासन भले ही आश्वासन दे रहा हो, लेकिन सवाल उठता है कि पहले कदम क्यों नहीं उठाए गए। DB Live की रिपोर्ट।